नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दिन भर के महत्वपूर्ण बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आप बिहार के कौन से जिले में रहते हैं, और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। और साथ ही अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दे, क्योंकि वीडियो बनाने में हमें काफी मेहनत लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। आज की सबसे पहली खबर, सरकारी कर्मचारियों के चाय नाश्ते में कटौती की तैयारी, केंद्र सरकार ने खर्च में कटौती का दिया आदेश। जी हां, बीते दो साल में कोरोना काल की चुनौतियों ने बड़े से लेकर छोटे फैसले तक के लिए सरकार को मजबूत किया है। अब केंद्र सरकार ने सभी केंद्रीय मंत्रालय और विभागों में गैर जरूरी खर्च में कटौती करने का फैसला किया है। गैर जरूरी खर्च में बीस फीसदी तक की कमी करने का आदेश सरकार ने दिया है। अगर इस फैसले के अंदर जाकर समझने की कोशिश करें तो केंद्रीय कर्मचारियों से लेकर अधिकारियों तक के चाय नाश्ते से लेकर हवाई यात्राओं तक का सरकार कैची चलाएगी। हालांकि सरकार ने तय किया है कि कोरोना को लेकर खर्च की जाने वाले राशि में कोई कटौती नहीं की जाएगी। आपको बता दें कि वित्त मंत्रालय से जुड़े सूत्रों के मुताबिक बैठकों और सेमिनारों पर खर्च की जाने वाले राशि में कटौती करने का फैसला किया गया है। चाय स्नैक्स पर खर्च में कमी की जाने का फैसला किया है। देश और विदेश की हवाई यात्रा भी सीमित की जाने का फैसला किया गया है और अब बहुत जरूरी काम होने पर ही अधिकारी को हवाई यात्रा करने का निर्देश दिया गया है। बिहार टीकाकरण महाअभियान के पहले दिन ही में लगभग पाँच लाख लोगों ने ली वैक्सीन, अगले छह महीने तक रुकना नहीं होगा। जी हाँ, बिहार में कोरोना टीकाकरण को लेकर महाअभियान की शुरुआत हो चुकी है। इस महाअभियान के पहले ही दिन सूबे में लगभग पाँच लाख लोगों ने कोरोना की वैक्सीन ली। महाअभियान में रात नौ बजे तक जारी आंकड़ों के अनुसार राज्य में चार लाख अठासी हजार सात सौ बत्तीस लोगों को वैक्सीन लगाई गई। बिहार में टीकाकरण केंद्रों की संख्या भी बढ़ाई गई थी, जिसका असर देखने को मिला है। साथ ही आपको बता दें कि टीकाकरण महाअभियान से पहले दिन युवाओं की जबरदस्त भागीदारी रही। अठारह पार वाले तीन लाख इक्यासी हजार तीन सौ पैंतालीस लोगों ने कोरोना का टीका लगवाया। टीकाकरण महाअभियान के पहले दिन भागलपुर, मधुबनी और Patna आगे रहा। बड़ी खबर, बिहार में पांच इंजीनियरिंग कॉलेज का हुआ उद्घाटन, मंत्री सुमित कुमार ने बताया राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं के साथ होगी पढ़ाई। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को वर्चुअल तरीके से पांच इंजीनियरिंग कॉलेज के कैंपस का उद्घाटन किया। चार सौ छियालीस करोड़ रुपए की लागत से इन सभी पांचों इंजीनियरिंग कॉलेजों का निर्माण किया गया है। बिहार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के मंत्री सुमित कुमार ने कहा कि इंजीनियरिंग के विद्यार्थी राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं के साथ पढ़ाई करेंगे। उन्होंने कहा कि कई और अभियंत्रण महाविद्यालय एवं पॉलिटेक्निक संस्थानों में छात्रावास निर्माण और Arwal पॉलिटेक्निक संस्थान के लिए भवन निर्माण की आधारशिला रखी गई है। बिहार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के मंत्री सुमित कुमार ने बताया कि किशनगंज, अररिया, मधेपुरा, पश्चिम चंपारण और गोपालगंज अभियंत्रण महाविद्यालय कैंपस का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वर्चुअल तरीके से उद्घाटन किया।
Bihar में दो सप्ताह के लिए नए गाइडलाइन जारी, देखिए क्या खुलेगा और क्या रहेगा बंद। जी हाँ, Bihar में कोरोना के कम होते मामले को देखते हुए सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने unnlock 3 का ऐलान कर दिया है। आपदा प्रबंधन समूह की बैठक के बाद मुख्यमंत्री ने घोषणा किया कि Bihar में 23 जून से 6 जुलाई तक यानी कि इस बार दो सप्ताह के लिए unnlock 3 के नियम लागू रहेंगे। कोरोना की चेन टूटने के बाद सरकार की ओर से इस बार कई छूट दिए गए हैं, जिसको लेकर सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि गैर सरकारी कार्यालय शत प्रतिशत उपस्थिति के साथ काम करेंगे। इसके अलावा सभी दुकानें अब शाम सात बजे तक खुलेगी, जो पहले शाम छह बजे तक खुलती थी। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में नाइट कर्फ्यू पूर्ववत जारी रहेगा, हालांकि समय में बदलाव किया गया है। नई गाइडलाइन के मुताबिक रात नौ बजे से सुबह पाँच बजे नाइट कर्फ्यू रहेगा। साथ ही सरकार ने एक और बड़ा ऐलान किया है। नई गाइडलाइन के मुताबिक पार्क और उद्यानों को खोलने का आदेश दे दिया गया है। पार्क और उद्यान सुबह छह बजे से दोपहर बारह बजे तक खुले रहेंगे। हालांकि सीएम ने यह भी कहा कि लोगों को अभी भी सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। Bihar सरकार ने निर्णय लिया है कि राज्य में फिलहाल मठ, मंदिर और अन्य धार्मिक स्थलों को अभी बंद ही रखा जाएगा। इसके अलावा शिक्षण संस्थानों को भी अभी 6 जुलाई तक खोलने का कोई विचार नहीं है। Bihar के मुख्य सचिव ने बताया कि दो सप्ताह के लिए राज्य में लागू unnlock 3 के बाद 6 जुलाई से पहले एक बार फिर से आपदा प्रबंधन समूह की बैठक होगी। उस बैठक में स्थिति का आकलन कर आगे का निर्णय लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, Bihar में मौसम विभाग का अलर्ट। Patna सहित राज्य के कई जिलों में तेज हवा के साथ बारिश और वज्रपात की चेतावनी। जी हां, Bihar में एक बार फिर से मौसम का रुख बदलने वाला है। मौसम विभाग की ओर से राजधानी Patna समेत राज्य के कई जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में तेज हवा के साथ बारिश और वज्रपात की चेतावनी भी दी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक Patna, बक्सर, भोजपुर, गया, Arwal, जहानाबाद और नालंदा के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में बादल गरजने के साथ बिजली गिरने और हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना है। दूसरी तरफ Patna को राहत तो Munger से लेकर भागलपुर तक चढ़ी गंगा, लाल निशान से नीचे आई कोसी, जाने दूसरी नदियों का हाल। जी हाँ, Bihar में वर्षा का सिलसिला पिछले एक सप्ताह से लगातार जारी है, लिहाजा नदियों में तेजी से उतार चढ़ाव हो रहा है। गंगा Patna में जिस रफ्तार से बढ़ी है उसी रफ्तार से नीचे भी आने लगी है, लेकिन यह नदी हाथीदह से लेकर भागलपुर तक तेजी से बढ़ी है। Patna के बहल में श्रीपालपुर में पुनपुन का जलस्तर भी थोड़ा बढ़ा है। दूसरी ओर डिस्चार्ज घटने का असर गंडक और कोसी नदी पर दिखने लगा है। कोसी लाल निशान से नीचे आ गई है तो गंडक लाल निशान से ऊपर होते हुए भी काफी नीचे उतरी है। राज्य में पिछले 24 घंटे में सीतामढ़ी, मनेर, हाजीपुर और समस्तीपुर में भारी वर्षा हुई है। सीतामढ़ी के डेंग में सबसे अधिक 100 मिलीमीटर वर्षा हुई है। इसके अलावा आपको बता दें कि गांधी घाट में जलस्तर में मामूली वृद्धि हुई है और वहां लाल निशान से लगभग डेढ़ मीटर नीचे है। हाथीदह में इक्यानवे सेंटीमीटर बढ़कर लाल निशान से एक मीटर छियासी सेंटीमीटर नीचे है तो Munger में डेढ़ मीटर चढ़कर यह नदी लाल निशान से पौने तीन मीटर नीचे है।
अगली बड़ी खबर है, Patna की सड़कों और नालों में गोबर फेंकना पड़ेगा महंगा, लगेगा इतना जुर्माना। जी हाँ, मवेशी पालकों द्वारा गोबर को सड़क पर या नाला में फेंकने पर पाँच सौ रुपया जुर्माना लगेगा। निगम की ओर से इसे सख्ती से लागू करने की तैयारी है। इसे लेकर 25 जून को निगम सशक्त स्थायी समिति की बैठक में निर्णय लिया जाएगा। इसके अलावा अन्य 10 प्रस्ताव पर भी चर्चा होगी। बैठक में निगम क्षेत्र में कचरा प्रबंधन के तहत मवेशी पालकों के द्वारा गोबर को अन्यत्र फेंकने के वाले के खिलाफ जुर्माना लगाने का निर्णय लिया जाना है। अगली बड़ी खबर, Bihar के नौ जिलों में एक भी संक्रमित नहीं, 24 घंटे में मिले मात्र 245 नए केस, सात की मौत। जी हाँ, Bihar में पिछले 24 घंटे में 245 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। नौ जिलों में एक भी नया कोरोना मरीज नहीं मिला है। वहीं पिछले 24 घंटे में छियासी हजार एक सौ चौवन सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना संक्रमण दर अब जीरो दशमलव अट्ठाईस फीसदी रह गई है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 410 संक्रमित इलाज के बाद स्वस्थ हुए हैं, जबकि सात संक्रमित की मौत इलाज के दौरान हो गई। राज्य में संक्रमित के स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव पच्चीस फीसदी रही है। पूरे Bihar में अब तीन हजार सोलह सक्रिय मरीज हैं। बड़ी खबर, Bihar में खोलिए प्रदूषण जांच केंद्र, सरकार करेगी तीन लाख तक की आर्थिक मदद। जी हां, सभी प्रखंडों में प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए राज्य सरकार अब सहायता राशि लोगों को देगी। परिवहन विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार किया है। जल्द ही प्रस्ताव कैबिनेट के समक्ष ले जाया जाएगा। राज्य में अब तक प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए राज्य सरकार की ओर से लोगों को कोई सहायता राशि नहीं दी जाती थी, लेकिन अब इसके लिए सहयोग राशि का प्रावधान किया गया है, जिसका लाभ लोगों को मिलेगा और सभी प्रखंडों में आसानी से केंद्र खुल पाएंगे। आपको बता दें कि राज्य के पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों में से एक सौ सत्तावन प्रखंडों में प्रदूषण जांच में सुविधा नहीं है। मात्र तीन सौ सतासी प्रखंडों में ही एक हजार से अधिक प्रदूषण केंद्र खुले हुए हैं। जिन प्रखंडों में प्रदूषण जांचने का केंद्र नहीं खुल सका है, वहां के लोगों को काफी परेशानी हो रही है। अगली बड़ी खबर, Bihar सरकार कई जगहों पर बनाएगी अंजुमन इस्लामिया भवन। नीतीश कुमार बोले, सड़क और पुल के तर्ज पर होगा भवनों का मेंटेनेंस। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकारियों को सड़क और पुल के तर्ज पर सभी सरकारी भवनों को भी मेंटेनेंस करवाने का निर्देश दिया है। उन्होंने इसके लिए समुचित नीति तैयार कर इसे लागू करने को कहा है। कहा कि भवनों की देखभाल करना सबसे बड़ी चुनौती है। जितने नए भवनों का उद्घाटन किया गया है उनका भी मेंटेनेंस बेहतर ढंग से किया जाए। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि Patna में अंजुमन इस्लामिया भवन का निर्माण कराया जा रहा है, इसका निर्माण जल्द पूरा कराया जाए। कई स्थानों पर भी इस तरह के इस्लामिया भवन बनाए जाएंगे। अंजुमन इस्लामिया भवन एक ऐतिहासिक भवन है। आजादी की लड़ाई में यहाँ कई बैठकें हुआ करती थी। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने कहा कि बोध गया में स्टेट गेस्ट हाउस का शिलान्यास किया गया। एक सौ छत्तीस करोड़ से बनने वाला यह गेस्ट हाउस पांच सितारा होटल सरीखे सभी सुविधाओं युक्त होगा। इसका निर्माण समय पर करवा दे। वहां पहले से बन रहे महाबोधि संस्कृत केंद्र का निर्माण जल्द पूरा करे। यह देश के सबसे सुंदर संस्कृत केंद्रों में एक होगा।
बड़ी खबर, Bihar में डॉक्टर और नर्स समेत तीस हजार पदों पर बहाली, बम्पर वैकेंसी निकालने की तैयारी में स्वास्थ्य विभाग। जी हाँ, Bihar में हेल्थ डिपार्टमेंट की वैकेंसी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए खुशखबरी है। स्वास्थ्य विभाग बहुत जल्द अब बड़े लेवल की नियुक्ति करने वाला है। कोरोना के दूसरे लहर के लगभग शांत होने के बाद अब सरकार ने संभावित तीसरे लहर के लिए अपनी तैयारी तेज कर ली है। कोरोना के दूसरे लहर के दौरान ही स्वास्थ्य विभाग ने खाली पड़े सीटों को भरने की कवायद तेज कर दी है। सूबे के स्वास्थ्य मंत्री की अध्यक्षता और विभाग के अपर मुख्य सचिव की मौजूदगी में करीब तीस हजार रिक्त पदों पर नियुक्ति को हरी झंडी मिल गई है। बड़ी खबर, एक जुलाई से सीबीएसई बारहवीं के अंक होंगे अपलोड, स्कूल ने शुरू की तैयारी, बोर्ड ने जारी किए निर्देश। जी हाँ, सीबीएसई में बारहवीं कक्षा के लिए अंक बोर्ड के पोर्टल पर 30 जून के बाद से अपलोड होंगे। उसके बाद दसवीं के रिजल्ट की तैयारी पूरी कर ली जाएगी। अभी दसवीं के बोर्ड रिजल्ट को लेकर सभी स्कूल तैयारी में लगे हुए हैं। जिले में सीबीएसई के परीक्षा के लिए समन्वय आरसीसी शर्मा ने बताया कि 28 जून तक दसवीं के अंकों को अपलोड करने की प्रक्रिया भी पूरी कर ली जाएगी। उनतीस और 30 जून को उसमें अंतिम रूप से सुधार का मौका दिया जाएगा। इसके बाद बारहवीं कक्षा के रिजल्ट को लेकर अंकों को अपलोड किया जाना शुरू किया जाएगा। इसके लिए स्कूलों ने तैयारी शुरू कर दी है। जानकारी हो कि कई स्कूलों में प्रैक्टिकल की परीक्षा नहीं हुई थी, लेकिन वे स्कूल भी बच्चों से वीडियो कॉलिंग या ऑडियो कॉलिंग में प्रैक्टिकल की परीक्षा ले रहे हैं।